स्वागत है आप सभी का lawsikho के न्यूज इन फ्लैश में। तो चलिए देखते हैं आज के कौन से महत्वपूर्ण समाचार है। तो जो पहली खबर है ये IIT Ropar से है। IIT Ropar ने एक उपकरण तैयार करा है जिसका नाम है Jivan Vayu. Jivan Vayu नाम से ही पता चलता है ये आप, आप ऑक्सीजन जो है उसकी आपूर्ति के लिए काम में आएगा। तो अभी ये जो हमारे पास में सिस्टम है CPAP का, CPAP क्या है? ये है कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। तो इस उपकरण को सब्स्टिट्यूट इसकी जगह ये Jivan Vayu ले सकता है। खास बात Jivan Vayu की ये है कि ये बिना बिजली के चलता है। उसके अलावा O2 cylinder जो ऑक्सीजन सिलेंडर्स रहते हैं, उसके अलावा जो ऑक्सीजन पाइपलाइंस रहते हैं, ये दोनों ही काइंड के ऑक्सीजन जनरेशन करता है। तो ये एक कंटिन्यूअसली एयरवे प्रेशर बना के रखता है किसी भी पर्सन के अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में। चलिए दूसरी खबर देखते हैं। ये है जो हमारी जितनी भी वॉर्स होती है, operations होती है, उनके Declassification के बारे में। तो अगर, अगर हम हिस्ट्री देखें तो जितनी भी हमारी वॉर हुई है, operations हुई है, उसकी हिस्ट्री को एक क्लियर फॉर्म में रिटर्न डाउन करने के लिए, उसका संग्रह करने के लिए, उसका प्रकाशन करने के लिए, उसको संग्रहित करने के लिए ये कदम उठाया गया है। तो अगर अभी तक हम देखें तो ये होता है कि जो ऑर्डिनरी Declassification है ये 25 वर्षों में होता है, लेकिन अब ये ऑफिशियली रिकॉर्ड किया जाएगा 5 वर्षों में। तो यहाँ पे जो महत्वपूर्ण Declassification रिकमेंडेशन सलाह जो दी गई थी ये दो कमेटियों के द्वारा दी गई थी। पहली है कारगिल रिव्यू कमेटी, दूसरी है एन एन वोहरा कमेटी। तो चलिए तीसरी खबर देखते हैं, Pyrostria laljii। ये अपने आप में एक नया प्रकार का पेड़ है। पेड़ तो वैसे पुराना है लेकिन इसकी डिस्कवरी जो है वो न्यू है, खासकर भारत के संदर्भ में। तो कॉफी फैमिली जो कॉफी परिवार है उससे ये ताल्लुक रखता है। तो ये इस प्रकार की जो प्रजाति है ये प्रजाति देखने को मिलती थी मेडागास्कर। मेडागास्कर एक अफ्रीकन कंट्री है, वहां पर ये देखने को मिलती थी। भारत में अपने आप में ये पहली बार देखने को मिला है। अपने आप में ये एक बहुत सीधा लंबे तने वाला पेड़ होता है। सिल्वर कलर का आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि इसका वाइटिश सिल्वर इसकी कोटिंग होती है इसके तने पे। तो ये सबसे पहले साउथ अंडमान में वंडूर फॉरेस्ट जो है भारत में, वहां पे देखा गया है। उसके अलावा अंडमान के और अंडमान निकोबार के और एरियाज में भी इसे देखने को यहाँ पर मिला है। उसके अलावा जो हमारी अगली खबर है ये कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन के बारे में है। तो यहाँ पर H L L Infratech Services Limited जो है इसने I C M R के बिहाफ पे यहाँ पर बिडिंग इनवाइट करी है मेडिकल सप्लाईज की डिलीवरी के लिए। मेडिकल सप्लाईज जिसमें वैक्सीन्स और ड्रग्स दोनों शामिल होते हैं। तो डिलीवरी एक अननेम्ड एरियल व्हीकल के द्वारा, मतलब ड्रोन या उसके जैसे किसी उपकरण के द्वारा। तो अपने आप में ये एक बहुत ही विशेष खबर है क्योंकि अब जो भारत के दूरस्थ एरिया है वहां पर भी मेडिसिन, ड्रग ड्रोन के माध्यम से सप्लाई की जाएगी। उसके अलावा अगर हम देखें तो कंपनी ने ये भी कहा है कि आईसीएमआर ने यूएवी ऑपरेटर्स को अर्ज किया है कि वो इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे प्रतिभा अपना प्रतिभागिता यहाँ पर दिख, दिखाए और इसके लिए पहले ही प्री डिफाइंड और प्री अप्रूव्ड फ्लाइट पाथ जो है वो तय किए जाएंगे। चलिए तो अगली खबर जो है ये वर्ल्ड विंड डे के बारे में है। तो विश्व विश्व वायु दिवस भी हम इसे कह सकते हैं। ये हर वर्ष 15 जून के दिन मनाया जाता है। तो एक जो नवीकरणीय ऊर्जा के ऊर्जा के स्रोत रहते हैं, उसके अलावा जो एक क्लीन एनर्जी सोर्सेज रहते हैं, इनको प्रमोट करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। यूरोप में इसकी शुरुआत हुई थी सबसे पहले सन 2007 में और वैश्विक लेवल पे 2009 में। तो यहाँ पर एक विंड एनर्जी को कैसे हम साफ रखें, उसको पावर के रूप में कैसे यहाँ पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं, उसे कैसे एक रीशेप, उसको पुनः आकार दिया जाता है, उसके अलावा हमारी इकोनॉमी को कैसे कार्बन मुक्त किया जा सकता है और जॉब्स और ग्रोथ के लिए इसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है, उस हेतु, उस उद्देश्य से ये दिवस बनाया जाता है। अगली खबर जो है ये है हमारे दक्षिण से भारत, दक्षिण भारत से ये खबर है। तुलु, जो कि अपने आप में भाषा है, कर्नाटक और केरला में बोली जाती है, लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि ये एट्थ शेड्यूल जो है हमारा, जो आठवीं अनुसूची है, उसका भाग नहीं है। तो यहाँ पर यही डिमांड की गई है कि तुलु को यहाँ पर एट्थ शेड्यूल में लाया जाए। एट्थ शेड्यूल में लाने के बाद में काफ़ी फर्क पड़ेगा, यहाँ पे शिक्षा और इसके प्रचार प्रसार में भी काफ़ी मदद मिलेगी। तो तुलु जो है ये दक्षिण कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट है, उसके अलावा उडुपी जो डिस्ट्रिक्ट है उन डिस्ट्रिक्ट्स में कर्नाटक में बोली जाती है। उसके अलावा कासारगोड डिस्ट्रिक्ट केरला की जो है वहां पे भी ये भाषा बोली जाती है। उसके अलावा अगर 2011 के सेंसस देखें तो करीब अठारह हजार, अठारह लाख छियालीस हजार चार सौ सत्ताईस लोग भारत में तुलु बोलते हैं। तो चलिए आज का जो हमारा न्यूज़ इन फ्लैश है वो यही समाप्त होता है। पूरी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप ज़रूर इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। Thank you, stay tuned.